जय हिंद दोस्तों, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का ganit vishay gurukul में bsc mathematics के फर्स्ट सेमेस्टर के मैट्रिसेस चैप्टर की सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आज के लेक्चर में हम लोग दो चार क्वेश्चंस को डील करेंगे। rank of a matrix के ऊपर ही प्रश्नों को हम लोग लेंगे। यदि आप लोगों ने rank of a matrix क्या होता है अभी तक के हमारे प्रीवियस वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप जरूर से जाके देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। देखिए rank of a matrix कितने प्रकार के होते हैं इसके बारे में समझना बहुत जरूरी है। रैंक ऐसा टॉपिक है जिसको एक बार समझने के बाद इसके ऊपर के थ्योरम और कई सारे हम लोग बड़े एग्जाम्पल्स को बहुत आसानी से डील कर लेते हैं बच्चों। यदि आप bsc 1st year में है या फिर आप इंजीनियरिंग फर्स्ट ईयर में है या फिर आप bsc ऑनर्स फर्स्ट ईयर में है, आप किसी भी प्रकार की स्ट्रीम के विद्यार्थी क्यों ना हो, जहाँ पे ग्रेजुएशन में मैट्राइसेस का चैप्टर आता है, आपके लिए सभी विद्यार्थियों के लिए हमारी ये मैट्राइसेस की सीरीज बहुत ज़्यादा उपयोगी साबित होगी, क्योंकि हम लोग इसमें इस सीरीज में पूरी जी जान लगा के डिटेल में आपको सारे टॉपिक्स को समझाने का प्रयत्न कर रहे हैं। आज के लेक्चर में इसी तरीके से हम लोग बहुत सारे प्रश्नों को देखेंगे। यदि आप लोगों ने हमारे प्रीवियस वीडियोस को नहीं देखा है तो देख लीजिए, और यदि आपने अभी तक हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है बच्चों तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी हमारे एप्लीकेशन की, एप्लीकेशन डाउन कर लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए। साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहाँ पे हम लोग बहुत सारे important I M Ps, previous year question paper solutions और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस, बाकी सारी चीज़ें bsc mathematics के स्टूडेंट के लिए डाल, डालते रहते हैं। यदि आप Nagpur यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए बहुत कारगर साबित होगा ये टेलीग्राम ग्रुप, और बहुत ज़्यादा हम लोग यहाँ पे बच्चों को हेल्प प्रोवाइड करते हैं। और हमारे एप्लीकेशन अगर आप डाउनलोड करेंगे तो आपको फर्स्ट ईयर से लेके फाइनल ईयर तक के सारे सिलेबस के आपको वीडियोस अवेलेबल हो जाएंगे और बहुत कम प्राइस रेंज पे आपको ये वीडियोस अवेलेबल हो जाएंगे। कोर्स बने हुए हैं, आप इन कोर्स को बाय कर सकते हैं। तो देखो बच्चों, पहला प्रश्न दिख रहा है, show that the rank A A dash equal to rank of A. हमको रैंक बताना है। rank of a matrix क्या होता है आप लोग सभी जन एक बार से समझ लेंगे। हमारे प्रीवियस के प्रीवियस वीडियोस को देखने के बाद आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा बच्चों की रैंक क्या होती है। देखिए, शो करना है rank of A A dash equal to rank of A. इसके पहले हम लोगों ने एक वीडियो बनाया था, जिसे एक लेक्चर हम लोगों ने डिलीवर किया था, जिसमें हम लोगों ने बताया था रैंक ऑफ ए बराबर होती है रैंक ऑफ ए डैश के, यानी कि उसके ट्रांसपोज मैट्रिक्स के। एक ए नाम का अगर कोई मैट्रिक्स है तो उसकी जो रैंक है उस ए डैश यानी ट्रांसपोज करने के बाद जो मैट्रिक्स आता है उसके रैंक के बराबर होती है। दूसरी चीज, अगर कोई ए नाम का मैट्रिक्स है और ए स्टार, कहने का मतलब है कोई ट्रांजुगेट है, कॉन्जुगेट के बाद ट्रांसपोज लगाना पड़ता है, जिसे हम हर्मिटियन मैट्रिक्स कहते हैं। तो ए स्टार इस तरीके से कोई है। फॉर एग्जांपल देखिए, ए स्टार का मतलब है ए बार डैश, इसे हम लोग हर्मिटियन मैट्रिक्स कहते हैं, हर्मिटियन मैट्रिक्स, या फिर इसे हम ट्रांजुगेट कहते हैं, या फिर इसे कॉन्जुगेट करने के बाद फिर ट्रांसपोज लगाया, ऐसा हम लोग कहते हैं, ठीक है। तो इसकी जो रैंक है, इसकी जो रैंक है ए स्टार की रैंक, वो भी रैंक ऑफ ए के बराबर होती है, ऐसा हम लोगों ने पिछले लेक्चर में डिस्कस किया है। तो इन सब छोटे मोटे कंसेप्ट को लेकर ही हम लोग यहाँ पे बढ़ेंगे। वी नो दैट, हम लोग यहाँ पे कहेंगे वी नो दैट, क्या हमें पता है, जो जो पता है सिंपली लिखेंगे कि रैंक ऑफ ए किसके बराबर, बराबर होता है, रैंक ऑफ ए बराबर होता है रैंक ऑफ ए डैश के। एंड एक और चीज हमको पता है, rank of A A dash is less than equals to rank of A is less than equal to rank of A, क्योंकि हमको कोई भी चीज इक्वल में लाना है। फॉर एग्जाम्पल बच्चों, एक इनइक्वालिटीज होती है, ए इक्वल टू बी लेकर आना है तो A is less than equal to B and A is greater than equal to B. अगर आप ये दो चीज लेकर आएंगे तब आप कह पाएंगे कि A is equals to B. तो हम लोगों ने कहा है rank of A A dash is less than equal to rank of A, इसको हम इक्वेशन नंबर वन मान के चलते हैं। लेट हम बी नाम दे देंगे, ए ए डैश को हम लोग बी कहेंगे क्योंकि A A dash is a matrix, तो उसका नाम दे दिया बी, तो B is another matrix. Now यदि हम देखें ए इनवर्स से अगर हम बोथ साइड मल्टीप्लाई कर दे, pre multiply both side by A inverse, we get A inverse से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे बच्चों तो हमको क्या मिलेगा, A inverse into A A dash, A inverse into A हमारे पास होता है I A dash equal to A dash, तो हमें A inverse A inverse B की वैल्यू मिलती है। ए डैश अगर हम इसकी रैंक देखेंगे तो rank of A inverse B के बराबर हो जाएगा आपका rank of A dash. But एक कंडीशन यहाँ पे होती है अगेन, क्योंकि रैंक ऑफ ए मैट्रिक्स के बहुत सारे पोस्टुलेट्स होते हैं, बहुत सारे कॉमन रिमार्क्स होते हैं, नोट्स होते हैं, यानी कि छोटे मोटे एग्जाम्पल्स होते हैं जिनको हम as a remark, as a formula use करते हैं बच्चों। तो रैंक ऑफ याद रखेंगे always rank of A inverse B, क्योंकि इसको सॉल्व करने के बाद कई तरीके के एग्जाम्पल्स जब आप सॉल्व करेंगे तो इस तरीके से वैल्यूएशन यानी कि फॉर्मूलेज जनरेट होते हैं। Rank of A inverse B is always less than equal to rank of B, इस चीज को ध्यान में रखेंगे। But rank of A inverse B की वैल्यू क्या है, रैंक ऑफ ए डैश है, देयरफॉर हम लोग यहाँ पे लिखेंगे rank of A dash is less than equal to rank of B, rank of A dash is less than equal to rank of B, और बी की वैल्यू क्या है हमारे पास, ए ए डैश है, तो rank of A dash is less than equal to rank of A A dash. But rank of A हम लोगों ने कल ही एक प्रूफ लिया था पिछले लेक्चर में, rank of A equal to rank of A dash, ये दोनों इक्वल होते हैं, rank of A equal to rank of A dash, जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पे लिखा भी है। तो रैंक ऑफ ए डैश के जगह हम लोग यहाँ पे लिख देंगे rank of A, therefore rank of A is less than equal to rank of A A dash.
और अगर हम यहाँ पे देखें इक्वेशन नंबर टू में, तो from equation one and equation number two दोनों एक दूसरे से लेस देन इक्वल टू में है, ग्रेटर देन इक्वल टू में है, तो देयरफॉर हम लोग कहेंगे from one and two, from one and two we get, क्या मिलता है अपन को, we get अपन को मिल गया क्या result, rank of A A dash के बराबर रैंक ऑफ ए, और यही हमको लेकर आना था। नाउ प्रश्न क्रमांक दूसरा बहुत बढ़िया प्रश्न है, छोटा सा है। ऐसे तो मैट्रिसेस के ऊपर अगर देखे जाए तो बहुत सारे एग्जाम्पल से बहुत प्यारा है मैट्रिसेस एंड इसके बाद आपको फाइनल ईयर में linear algebra देखने को मिलता है। बहुत आसान टॉपिक है। अगर मैं इसका सॉल्यूशन स्टार्ट करूँ तो ये कुछ इस तरीके से आएगा बच्चों। सॉल्यूशन देखो यहाँ पे क्या बोला है, प्रश्न पहले समझ लेते हैं। Show that the rank of a skew symmetric matrix can not be one. ठीक है, तो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स जो होता है उसकी रैंक कभी भी वन नहीं होगी, वन से बड़ी होगी। अब क्या होगी रैंक, वो तो हम लोग एक एग्जांपल को यहाँ पे सॉल्व करेंगे। लेट कोई एक मैट्रिक्स माना, let the skew symmetric matrix is, एक स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स ले लेते हैं हम ए नाम का, for example zero A B minus A minus B zero C minus C zero, ये हमारे पास स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स है। अगर यहाँ पे ए बी सी हमने कांस्टेंट लिया है, ठीक है, सिमेट्रिक मैट्रिक्स और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स दो प्रकार है बेटा मैट्रिसेस के। यदि आप इसमें से अगर ए बी सी अगर ये पूरे के पूरे फॉर एग्जांपल ये जीरो हो जाए, क्या हो जाए, जीरो, है ना, अपन यहाँ पे वर्ड्स में लिख सकते हैं, मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है। If A B C are zero then ये जो ए मैट्रिक्स होगा, ठीक है, if A B C are all zero, अगर ये सब जीरो हो जाए then matrix A is, A नाम का जो मैट्रिक्स है बेटा वो कैसा हो जाएगा, इज नल मैट्रिक्स, ये नल मैट्रिक्स हो जाएगा। और नल मैट्रिक्स होने के कारण इसका तो डिटर्मिनेंट का आंसर जीरो आएगा। तो कम से कम हम लोग ऐसा कहेंगे डिटर्मिनेंट का आंसर हमको जीरो नहीं है रैंक निकालने के लिए। तो रैंक निकालने के लिए माइनर मेथड का उपयोग किया जाता है। और माइनर मेथड के इसलिए मैंने स्टार्टिंग में आपको कहा है, यदि आप माइनर मेथड के एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं, स्टार्टिंग के दो चार वीडियोस को देख लेते हैं, आप बहुत अच्छे से समझ लेते हैं, तो आपको माइनर मेथड से रैंक निकालना आ जाएगा। और उसके आधार पर फिर इन प्रश्नों को आप अगर देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। मान के चले ये तीनों में से ए बी सी तीन कांस्टेंट है, मान के चले अगर ए जीरो नहीं है, बाकी बी और सी जीरो हो भी गए तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई तो भी एक कांस्टेंट तो भी है जो कि नॉन जीरो है, ठीक है। Let A is non zero, बाकी बी और सी जीरो हो गए तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देन अगर हम इसका मैट्रिसेस ले, ले अगर हम यहाँ पे वैल्यू रख देंगे ए मैट्रिक्स में, देयरफॉर ए इक्वल टू क्या हो जाएगा अपना zero A zero minus A zero zero minus यानी ज़ीरो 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 इस तरीके से हो जाएगा, तब भी इसका डिटरमिनेंट क्या आएगा, ज़ीरो ही आएगा। तब भी अगर मैं इसका डिटरमिनेंट लूँ तो क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। तो ऑर्डर थ्री में यानी कि minor of order three, order अगर अपन ने निकाला three, therefore minor of order three जो आया है आपका वो तो ज़ीरो आया है, तो यहाँ पे हमारा को रैंक मिल रही है क्या, नहीं मिल रही है। तो रैंक ऑफ ए जो है माइनर ऑफ ऑर्डर थ्री हम लोगों ने निकाला is zero, therefore rank of A less than three, तीन से नीचे चले जाएंगे क्योंकि इस पे तो डिटरमिनेंट का आंसर जीरो आ गया, तीन से नीचे जाएंगे तो मान के चलिए हम इस चीज को इतने भाग को कंसिडर करेंगे, ये वाला zero A minus A, zero A minus A zero को, ठीक है। देयरफॉर हम लोग यहाँ पे लिखेंगे बच्चों minor of order two is, minor of order two is, यानी कि हम लोग कह सकते हैं determinant of A equal to zero A minus A zero equal to zero minus of minus यानी plus A square and A square, क्योंकि ए तो जीरो नहीं है, that means ए का square which is not equal to zero. तो ऑर्डर टू में हमको एक डिटर्मिनेंट ऐसा ऑर्डर टू का डिटर्मिनेंट की वैल्यू आई है जो कि जीरो नहीं है, हमको ऐसी वैल्यू मिल गई है जो जीरो नहीं है। इस आधार पे हम लोग किस ऑर्डर पे मिली है, ऑर्डर टू पे मिली है, इस आधार पे हम कहेंगे कि इसकी जो रैंक है देयरफॉर, ठीक है, rank of A is equals to two, जो कि क्या है, which is greater than one है, which is greater than one. Therefore यहाँ पे हमारा सोल्यूशन कंप्लीट होता है। क्या कंप्लीट होता है, हमको शो करना था rank of skew matrix, skew symmetric matrix can not be one, one नहीं रहेगी, वन से ऊपर कितनी भी हो सकती है। तो लास्ट में हम लोग लिखेंगे therefore the rank of skew symmetric matrix can not be one, one नहीं है, ठीक है। तो टू आंसर आया rank of A which is जो कि वन से बड़ी है। तो बच्चों इस तरीके से अपन ने सोल्यूशन लेना है, बहुत आसान दोनों प्रश्नों को देखा है। इसके बाद मैं आपको एक और प्रश्न यहाँ पे पढ़ाने वाला हूँ, तीसरा जो कि सिक्स मार्क के लिए आता है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बने रहेंगे वीडियो में अंत तक, समझेंगे इन लेक्चर्स। दोस्तों बोर्ड में हम लोगों ने बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न लिखा है, छह नंबर के लिए एग्जामिनेशन में आता है। क्वेश्चन कुछ इस तरीके से, find the rank of a matrix A नाम का एक, ए नाम का एक अपन को मैट्रिक्स दिया गया है, हमको रिड्यूस करना है into the normal form, normal form में रिड्यूस करते हुए इसकी रैंक निकालना है और हमको प्रूफ करना है कि रैंक ऑफ ए के बराबर होगा rank of A star and rank of A A star equal to rank of A, where A is the A star is the transpose conjugate of matrix A. ठीक है, तो यहाँ हमको ये सारी चीज़ें सॉल्व करना है, इस चीज़ को बताना है। तो सॉल्यूशन में सबसे पहले जो गिवन दिया है मैट्रिसेस को मैट्रिक्स लिखेंगे हम लोग। मैट्रिक्स को नॉर्मल फॉर्म में बदलने का तरीका ऑलरेडी बच्चों मैंने आप लोगों को पढ़ाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में आपको कहा, या फिर आप हमारे मैट्रिसेस के प्लेलिस्ट में जाके भी rank of matrix के सारे वीडियोस को आप देख सकते हैं, चेक कर लीजिए। नाउ ए नाम का मैट्रिक्स आपको दिया है, यहाँ पे आपको देखो एक फॉर्मूला मैं आपको बता के, अ, बताना चाहूँगा, one zero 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 जीरो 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 बेटा, one zero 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 one zero zero one, इस तरीके से होता है, आगे चलते चला जाता है, आगे चलते चला जाता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, तो अगर आप यहाँ पे वन के नीचे सारे जब आप जीरो लेकर आएंगे तो रो ट्रांसफॉर्मेशन का उपयोग करेंगे, वन के बाजू जब जीरो लेकर आएंगे तो कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन का उपयोग करेंगे। ये बहुत ज़बरदस्त स्ट्रेटेजी है और इसी तरीके से इस फॉर्मुलेट का उपयोग करके ही आपको मैट्राइसेस को नॉर्मल फॉर्म को सॉल्व करना होता है। तो यहाँ पे ध्यान देंगे, अपन को यहाँ पे टू के जगह पहली की क्या, क्या पहली चीज़ क्या चाहिए, वन चाहिए। अगर मुझे वन चाहिए तो आर वन और आर थ्री को मैं चेंज कर देता हूँ, और अगर आर वन और आर थ्री को चेंज किया तो मुझे क्या दिखाई देगा, मुझे कुछ इस तरीके से मैट्रिक्स दिखाई देगा। आर थ्री को मैंने one minus one zero three R one बना दिया और ये four two zero two as it is रहेगा, two minus two zero six रहेगा and one minus two one two, इस तरीके से हमको नया मैट्रिक्स मिल गया क्योंकि हमने इंटरचेंज कर दिया। अब चार दो और एक के जगह जीरो लाना है, चार कहाँ पर है, are to में है, तो मैं are to को चेंज करूंगा, R two minus four R one, R three को भी चेंज करूंगा, R three minus two R one, last में आर फोर को भी चेंज करना है, R four minus R one. तो हमको नया मैट्रिक्स कुछ इस तरीके से मिलेगा, one minus one zero three, one minus one zero three as it is रहेगा, यहाँ पे जीरो आएगा, यहाँ पे भी जीरो आएगा, यहाँ पे भी जीरो आएगा। ऑब्वियसली हम लोग वहाँ पे जीरो लाने के लिए ही तो ये सब ट्रांसफॉर्मेशन इस तरीके से फॉर्मुलेशन ले रहे हैं। नाउ आर टू में माइनस फोर आर वन करेंगे यदि आप आर टू में, तो ये हो गया जीरो, are to की दूसरी वैल्यू क्या है टू, माइनस फोर और आर वन की वैल्यू है माइनस वन, तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, that means यहाँ पे आ रहा है सिक्स, यहाँ पे तो आंसर जीरो ही आएगा। अब यहाँ पे आ रहा है टू माइनस फोर और आर वन की वैल्यू है थ्री, तो दो में से बारह गए तो minus ten, minus two, R three की बात करेंगे, इस फार्मूले में पुट करते चले, minus two minus two, R one की वैल्यू है माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस, आंसर हो रहा है यहाँ पे zero, minus two plus two answer आ रहा है जीरो, तो और ऑब्वियसली यहाँ पे तो जीरो ही आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे छः, छः में से दो और आर वन यानी कि सिक्स माइनस टू और आर वन की वैल्यू है थ्री, तो छः में से छः गए, आंसर यहाँ पे आ रहा है आपके पास जीरो। नाउ हम लोग आर फोर में से आर वन गया, minus two minus of minus two minus of minus one, यानी यहाँ पे आ रहा है आपके पास minus one, one minus zero one, two minus three is your minus one. तो ये आपके पास मैट्रिक्स आ गया। नाउ आगे भी इसको हमको सॉल्व करना है, सॉल्व करते हुए चलेंगे। वन के नीचे सारे जीरो आ चुके हैं, वन के बाजू के जीरो लेना लेकर आना है, माइनस वन जीरो और थ्री के जगह, तो माइनस वन के जगह जीरो लाना है, जीरो यहाँ पे तो ऑलरेडी है, थ्री के जगह जीरो लेकर आना है, तो माइनस वन कहाँ पर है, सी टू में है, सी टू और सी फोर को ही चेंज करना है, इसलिए हम लोग सी फोर को लिखेंगे plus C one and सी टू को लिखेंगे C two plus C one and C four को लिखेंगे C four minus three C one, क्योंकि माइनस करने पे ही हमको यहाँ पे ज़ीरो मिलेगा और नया मैट्रिक्स कुछ इस तरीके से बन रहा है, one minus one zero three zero six zero zero six zero minus ten zero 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 zero. तो यहाँ पे तो आ, आना चाहिए था ज़ीरो, यहाँ पे आना चाहिए ज़ीरो। अब इनको हम लोग छः में से ज़ीरो का एज इट इज़ रहेगा, ये आपका ज़ीरो और ये माइनस वन, क्योंकि C C two plus C one कर रहे हैं, minus one plus zero minus one रहेगा, यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो वन, ये आ गया आपका ज़ीरो और ये माइनस वन। तो इस तरीके से बच्चों अपन को ट्रांसफॉर्मेशन करते हुए चलना है। अब मुझे सिक्स के जगह वन चाहिए, सिक्स के जगह मुझे वन चाहिए, तो मैं सिंपल are to और आर फोर को, आर फोर और are to को इंटरचेंज ले लेता हूँ। जैसे मैं इसका इंटरचेंज करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा, one zero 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 minus one one minus one and zero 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 and यहाँ पे आ गया ज़ीरो सिक्स ज़ीरो माइनस टेन। अब मुझे माइनस वन के जगह प्लस वन चाहिए, माइनस वन के जगह प्लस वन चाहिए, तो मुझे सिंपल सी एक चीज़ करना है कि are to को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दूँ are to को, तो मुझे मैट्रिक्स कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। ये मेरा नया मैट्रिक्स बनेगा, one zero zero as it is रहेगा, ज़ीरो वन माइनस वन वन हो जाएगा, बाकी ये ज़ीरो एज इट इज़ है, एंड लास्ट में zero six zero minus ten. One one के नीचे मुझे सारे ज़ीरो लेकर आना है, ये आपका ज़ीरो है, मुझे सिक्स के जगह ज़ीरो बनाना है, तो सिक्स कहाँ पर है, ऑब्वियसली सिक्स मेरा ज़ीरो सिक्स ज़ीरो ज़ीरो बराबर है हमारा यहाँ तक आंसर। ठीक है, हाँ मुझे सिक्स के जगह ज़ीरो बनाना है, that means ये है हमारे पास आर फोर में, और आर फोर को चेंज करेंगे, आर फोर को चेंज करेंगे तो आर फोर माइनस सिक्स, सहारा किसका, वन का, वन कहाँ पर है, are to में है, इसलिए हम लोग are to लिखेंगे, इज इक्वल्स टू कुछ इस तरीके से मिलेगा वन ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, क्योंकि हम आर फोर को चेंज कर रहे हैं तो पहले तीन रो एज इट इज रहेगी, zero one minus one one zero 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 zero, obviously ये ज़ीरो, एंड आंसर यहाँ पे आ जाएगा। हम लोग आर फोर, आर फोर की वैल्यू है हमारे पास zero minus six, R two की वैल्यू है माइनस वन, तो ये, ये हो गया सिक्स, ठीक है, and then minus ten minus six, R two की वैल्यू है one, that is minus sixteen, okay, ठीक है। अब वन के नीचे सारे जीरो आ चुके हैं, वन के बाजू के मुझे जीरो बनाना है, तो जब वन के बाजू के जीरो बनाना है तो कॉलम ट्रांसफॉर्मेशन का उपयोग करना है। तो मैं यहाँ पे सी थ्री को चेंज कर रहा हूँ, तो C three plus C two and C four को चेंज कर रहा हूँ तो C four minus C two, तो एक नया मैट्रिक्स अपन को यहाँ पे देखने को मिलेगा वन ज़ीरो ज़ीरो Zero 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 one zero zero, ये हो जाएगा आपका ज़ीरो, ये है ज़ीरो, छः प्लस ज़ीरो, ठीक है ज़ीरो। नाउ ये भी हो गया आपका ज़ीरो ज़ीरो, ये रहेगा आपका माइनस सिक्सटीन, क्योंकि C four minus C two ले रहे तो सोलह में से जीरो जाएंगे तो माइनस सिक्सटीन ही रहेंगे। हाँ, सी थ्री आई थिंक यहाँ पे गलत हो गया, यहाँ पे सिक्स एज इट इज रहेगा हमारा, क्योंकि हम C three plus six plus zero is six, ठीक है। अब हम थोड़ा सा इसको इंटरचेंज कर देते हैं, क्योंकि वन नीचे जीरो जीरो आ चुके हैं, अब यहाँ पे वन चाहिए तो हम लोग इसको इंटरचेंज कर देंगे आर थ्री और आर फोर में इंटरचेंज ले लेंगे। तो जैसे हम इसका इंटरचेंजेस करेंगे तो कुछ हमको one zero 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 one zero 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 six minus sixteen zero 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 zero, ये हमें एक नया मैट्रिक्स मिल गया। अब मुझे क्योंकि सिक्स के जगह वन चाहिए तो मैं सिक्स से डिवाइड करूंगा, और लेकिन सिक्स कहाँ पर है इस चीज़ का ध्यान रखूंगा, ये आर थ्री में है तो R three divided by six हो जाएगा। जैसे R three by divided by six करेंगे one zero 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 one zero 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 one minus sixteen by six minus eight by three zero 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 zero. अब मुझे माइनस एट बाई थ्री एक और एडिशनल टर्म है, क्योंकि मुझे तो सारा नॉर्मल फॉर्म मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स में बदलना है नॉर्मल फॉर्म का उपयोग करके, यानी रो और कॉलम दोनों का उपयोग करना है और नॉर्मल फॉर्म में बदलना है। तो माइनस एट बाई थ्री को हम लोग, क्योंकि ये सी फोर में है, कुछ इस तरीके से चेंज करेंगे, C four plus eight by three, सारा वन का वन कहाँ पर है, सी थ्री में है, इक्वल्स टू करके हम लोग आगे जाएंगे one zero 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 one double zero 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 one zero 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 zero. तब बच्चों हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि हमें जो मैट्रिक्स मिला है वो थ्री रो थ्री कॉलम का आइडेंटिटी मैट्रिक्स मिला है, थ्री रो थ्री कॉलम का। बाकी के एडिशनल जो जीरो है हम लोग उसे छोड़ देंगे। तो ये हमारे पास जो मैट्रिक्स मिला है वो I three zero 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 है, यानी कि I three है। देयरफॉर हम लोग यहाँ पे कहेंगे रैंक ऑफ ए थ्री आई है हमारे पास। अब हमको एक और चीज़ पता है कि जस्ट अभी हम लोगों ने स्टार्टिंग में ही थ्योरम देखा, rank of A A dash equals to rank of A. अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं ए स्टार, ए स्टार की। ए स्टार क्या है? A star is the conjugate transpose of, conjugate transpose है भाई, transpose of A. For example यहाँ पे एक एग्जांपल से समझेंगे। यदि ए नाम का मैट्रिक्स है अपने पास, ए नाम का मैट्रिक्स है one, one plus I, one minus I और टू। तो अगर मैं इसका ए बार ले लूँ तो क्योंकि एक कॉम्प्लेक्स के इसके अंदर एलिमेंट्स है, कॉम्प्लेक्स एलिमेंट्स है, तो ये वन हो जाएगा। वन माइनस आई कॉन्जुगेट होने के बाद ये one minus I, one plus I, two, real number का तो कॉन्जुगेट होता ही नहीं है।
ए बार। अगर मैं इसका डैश ले लूँ, ए बार का डैश अगर मैं ले ली तो मुझे one, one plus I, one minus I और टू मिलेगा, जो कि ए के बराबर है। तो ए बार का डैश ए के बराबर होता है, यानी इसे हम हर्मिटियन मैट्रिक्स कहते हैं, या फिर आप इसे कंजुगेट ट्रांसपोज या फिर ट्रांजुगेट नाम से भी आप पुकार सकते हैं। ये आप ध्यान में रखेंगे कि ये किस तरीके से हो रहा है। Now A star, that is A star का मतलब है ए बार का डैश, ए बार का डैश, ठीक है, क्योंकि ये जो मैट्रिक्स अपन को दिया था यहाँ पे तो कोई कॉम्प्लेक्स एलिमेंट है ही नहीं, है ना, कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है कि यहाँ पे जैसे वन प्लस आई या टू प्लस, टू प्लस आई या टू माइनस आई थ्री या आई में इस तरीके से आयोटा वगैरह कहीं हमको दिखाई नहीं दे रहा है, तो यहाँ पे कोई कॉम्प्लेक्स एलिमेंट्स है ही नहीं इसके अंदर, तो, तो ये पूरा का पूरा रियल है। रियल होने के कारण क्या होता है, ए इज रियल मैट्रिक्स. अगर ये रियल मैट्रिक्स है तो इसका ए के बराबर A bar as it is रहता है, ए के बराबर ए बार रहता है। कहने के, कहने का मतलब हम ए स्टार की जगह ए बार की जगह ए ले सकते हैं, यानी ए का डैश कह सक-, कह सकते हैं। अब हमको दो चीज पता है बच्चों कि रैंक ऑफ ए के बराबर होता है rank of A dash, and एक और चीज पता है कि rank of A A dash के बराबर होता है रैंक ऑफ ए, ये हमने स्टार्टिंग में ही देखा। अगर हम इसको देखें तो रैंक ऑफ ए के बराबर ए डैश की वैल्यू क्या है, ए स्टार है, तो हम लोग इसे कह पाएंगे rank of A star and rank of A A dash के जगह हम ए स्टार लेंगे के बराबर हम लोग कह पाएंगे रैंक ऑफ ए। तो ये दोनों ही प्रूफ हमारे कंप्लीट होते हैं, रैंक ऑफ ए के बराबर rank of A star and A A star के बराबर रैंक ऑफ ए। तो इस तरीके से बच्चों आपको ये मैट्रिसेस के एग्जाम्पल्स करने हैं और बहुत आसान एग्जाम्पल्स होते हैं। मैट्रिसेस बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है, इसी के बदौलत हम लोग फाइनल ईयर में linear algebra को बहुत आसानी से समझ पाते हैं। तो आशा करता हूँ बच्चों कि आज जो लेक्चर हम लोगों ने लिया है, जो लेक्चर आपके लिए मैंने डिलीवर किया है, आपको डिलीवर किया है, बहुत अच्छे से आपको समझ में आया होगा। यदि आपको आज का लेक्चर बहुत अच्छा लगा है, पसंद आया है, तो कमेंट करके जरूर बताएं कि लेक्चर आपको कैसा लगा और ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों तक शेयर जरूर करेंगे, क्योंकि हमारा मानना है ज्ञान बांटने से ही बढ़ता है। मिलेंगे अगले वीडियो में बहुत जल्द। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम साथियों। धन्यवाद आप सभी का। और हाँ, एप्लीकेशन डाउनलोड करना ना भूले, टेलीग्राम लिंक ज्वाइन करना ना भूले। Thank you.